हलो स्टुडेंट आज हम पढ़ेंगे लेसं टेन हेवनली बॉडिज वी सी मेनी शाइनी ओब्जेक्ट इन दे स्काय दूरिंग डे हम बहुत सारे शाइनी ओब्जेक्ट हैं जो इसकाय में डे के टाइम देखते हैं और नाइट और नाइट में भी देखते हैं इन सभी को हम क्या बोलते हैं Heavenly Body तो हम बात करते हैं Sun की यह Sun की Pictures आपको दिख रही है इसमें वी सी दे Sun इन दे टाइम ऑल्ली जो Sun हे वो ऐल्ली डे के टाइम पे हमको दिखता है It is very big star यह बहुत बड़ा star है Much bigger than the Earth यह Earth से भी बड़ा है If looks small, यह हमको छोटा दिखता है, small दिखता है Because it is very far away for us क्योंकि यह हमसे बहुत ही ज़्यादा दूर है It is a ball of fire, यह एक fire ball की तरह हमको लगता है And gives us heat and light यह हमको heat भी देता है और light भी देता है The sun rises in the east in the morning Sun जहे वो morning के time पे east में rise होता है Rise मतलब उगता है And sets in the west in the evening Or evening के time, मतलब शाम के time Waste में डूबता है, sets मतलब डूबना होता है Our earth revolves around the sun हमारी जो earth है, वो sun के चारोर revolves करती है उसके बाद आते हैं, the moon आपको यह moon की pictures इसमें दिख रही है The moon is rounding shape जो moon का shape होता है, वो round shape का होता है But keep changing its shape during the month But यह month के according अपना जो shape होता है, वो change करते रहता है आपने देखा होगा कभी आपको moon का shape different दिखता है, कभी आप different कभी पूरा full moon दिखता है, कभी half moon दिखता है आपको It shines in the night sky यह रात को sky में हमको दिखता है, shine करता हुआ But does not have its own light इसकी अपनी खुद की light नहीं होती है It gets light from the sun यह किस से light लेता है, यह sun से light लेता है The changes in the shape of the moon are called the phases of moon जो moon का जो shape होता है, जो यह change होता है, उसको हम क्या बोलते है Phases of the moon The moon revolves around our earth जो moon रहता है, वो हमारी earth के चारोवर revolve करता है अब the stars आपको रात के समय अगर हम आप आस्मान में देखते हैं तो हमको बहुत सारे छोटे छोटे तारे दिखते हैं यह पिच्चर में आपको दिख रहे हैं, इनको हम क्या बोलते हैं, stars At night we see countless stars in the sky अगर हम रात को देखते हैं तो हमको sky में countless stars countless मतलब जिसको हम गीन नहीं सकते हैं, इतने stars हमको दिखते हैं They are very big inside यह size में बहुत ज़्यादा बड़े होते हैं, big होते हैं But look small as they very far away from the earth But we see these little things, क्योंकि हमारी earth से बहुत ज़्यादा दूर है They shine with their own light यह इनकी खुद की अपनी light होती है, इसी से यह क्या करते हैं, shine करते हैं तो यह जो आपका chapters था heavenly bodies की आपको समझने आ गया हो गया Thank you very much